देही के नस कदी ढीला हो, हवे रंगदार बेतिया जिला हो। इसी गाने पर orchestra वाली लड़कियां नाच रही होती हैं, वहां पर दो चार लड़के भी होते हैं और इसके बाद एक ही orchestra वाली लड़की के हाथ में चार पांच देसी कट्टा एक लड़का थमाता है और वह देसी कट्टा लेकर लड़की नाचती रहती है। इसी गाने पर हवा में उसको लहराया जाता है, हवा में चारों तरफ घुमाया जाता है और इसके बाद जब वीडियो वायरल होता है तब सवाल उठता है कि आखिरकार लोगों के मन में इस बात का बिल्कुल डर नहीं कि जहां पर 100-200 लोग बैठकर orchestra देख रहे हैं, नाच देख रहे हैं, वहां पर खुलेआम हम हथियार लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं, orchestra वाली के हाथ में उसको दे रहे हैं, तो आखिरकार कोई वीडियो बना लेगा तो हमको पुलिस पकड़ लेगी। और आगे यही बात आपको हम बताएंगे, कहानी बताएंगे कि वीडियो वायरल हुआ है और वीडियो वायरल हुआ है तो इसकी कहानी क्या है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले मामला कहाँ का है तो बेतिया में एक मझौलिया थाना क्षेत्र पड़ता है। अब मझौलिया थाना क्षेत्र के किस गांव का मामला है तो गांव के बारे में अब तक कोई पुष्टि नहीं हो पाई है और वीडियो वायरल है मझौलिया थाना क्षेत्र का बताकर। हालांकि हम वीडियो की पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन वीडियो में दिखता क्या है तो दिखता है कि orchestra वाली दो लड़कियां वहां पर नाच रही होती हैं, वहां पर गाना बज रहा होता है कि आरा छपरा हो गई जियान, देखते साइड हो जाला सिवान, बक्सर बलिया भोजपुर घूमनी कोई मर्द नहीं मिला हो। तब लड़का कहता है कि देही के नस कदी ढीला, हवे रंगदार ब-, बेतिया जिला हो। और वहीं पर जहां पर रंगदार बेतिया जिला की बात होती है वहां पर देसी कट्टा वो भी एक नहीं बल्कि चार पांच देसी कट्टा दिखता है कि हाथ में लेकर लहराकर orchestra वाली नाच रही है। लड़के उसको नाचने के लिए देते हैं और इसी दौरान कोई वीडियो बनाता है और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होता है। जब वीडियो वायरल होता है तब इसको लेकर सवाल उठाया जाता है कि आखिरकार जो 20 साल 22 साल के लड़के हैं उन तक यह सब कुछ पहुंच कहां से रहा है, और पहुंच रहा है तो उनके मन में इस बात का डर तक नहीं कि वो खुलेआम यह सब कुछ करेंगे तो पुलिस उनको पकड़ लेगी। फिलहाल मझौलिया थाना क्षेत्र का पूरा का पूरा मामला है और ऐसे कई मामले पिछले कुछ दिनों में सामने आए हैं। जब दशहरा का माहौल था और उस वक्त पर तमाम अलग-अलग जगहों पर सांस्कृतिक कार्यक्रम के नाम पर orchestra कराया गया, तब वहां से भी कई सारे वीडियो वायरल हुए। और इसके बाद अब मझौलिया थाना क्षेत्र जो बेतिया में पड़ता है वहां का वीडियो वायरल होता है, जहां पर बेतिया जिला को रंगदार बताते हुए उस गाने पर लड़कियां नाचती हैं, लड़कियों को कट्टा वहां पर मौजूद लड़के पकड़ाते हैं और वो उसको हाथ में लेकर लहराते हुए नाचती है।
और लड़की वहां पर जब नाचती है तो कोई वीडियो बनाता है और वही वीडियो वायरल हुआ। तो अब हम इसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। अब आगे देखते रहिए कि पुलिस इस पर क्या कुछ कार्रवाई करती है। लेकिन जब तक हम आपको खबर बता रहे हैं, जब हम खबर शूट कर रहे हैं, उस वक्त पर कार्रवाई की कोई खबर नहीं आई है। अगर आगे कुछ बड़ा अपडेट आता है, कुछ भी और जानकारी आती है और तमाम प्रकार की जो भी खबरें आएंगी वह सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। आपकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।